Hello everyone, welcome back to my channel. I hope you all are doing well. मैं हूँ Pragati. तो मैं आज मैं आपके साथ एक टैबलेट की अनबॉक्सिंग share करने वाली हूँ, जिसको कि मैंने फ़्लिपकार्ट से मंगवाया है। और ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है, क्योंकि ये मैंने अपने बच्चे के लिए मंगाया था और मुझे पर्सनली ये टैबलेट काफ़ी पसंद आया था। तो मैंने सोचा क्यों ना इसका review मैं आपके साथ share करूँ। अगर आप भी अभी, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि ऑनलाइन स्टडी चल रही है, तो अगर आप भी इस टैबलेट को बाय करना चाहते हैं तो ले सकते हैं। इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। बट जब मैंने इसको बाय किया था थोड़ा सा ये कॉस्टली था, अभी इसका जो प्राइस है वो डाउन हो चुका है। मुझे लगभग अराउंड वन मंथ हो गया है इस टैबलेट को लिए हुए। तो इस वीडियो को पोस्ट करने में मुझे थोड़ा सा डिले हो चुका है। तो चलिए आइए अब टैबलेट के बारे में बात करते हैं। ये जो टैबलेट है टू इन वन tablet है, smart charging station है इसमें, जो कि ये स्टैंड कम चार्जिंग स्टेशन दोनों है। इसको हम चार्ज भी कर सकते हैं इसी स्टैंड पर, जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं, और इसी पर हम इसको स्टैंड के ऊपर रख भी सकते हैं यूज़ करते समय। तो इस टैबलेट का थोड़ा सा नाम है वो जो लंबा है, ये है Lenovo Smart Tab M ten full H D plus with Google assistant, जो कि ये Google assistant है, इसलिए इसका ये इसका मेन फीचर है। टैबलेट के बॉक्स के बैक साइड में हमें इसकी फुल इन्फॉर्मेशन दी गई है। चलिए आइए उसके बारे में बात करते हैं। ये जो टैबलेट है प्रीमियम मेटल डिज़ाइन में है और फुल एच डी है। ये 26.2 centimetre full H D I P S display है इसमें। और इस टैबलेट का जो प्रोसेसर है पावरफुल ऑक्टा कोर प्रोसेसर दिया गया है इसमें। और कैमरे की बात करते हैं तो इसमें 8 मेगापिक्सल रियर कैमरा और 5 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा है। और इस टैबलेट में हमको डॉल्बी एटमॉस का आउटपुट देखने के लिए मिलता है और प्रोसेसर जो हमें मिलता है वो मीडियाटेक का मिलता है और वो है C P U MediaTek Helio P twenty two T tab. और जो इसमें डिस्प्ले हमें देखने के लिए मिलता है वो है nineteen twenty by twelve hundred I P S. और ये टैबलेट हमको मिलता है एंड्रॉयड टेन के साथ। और जो इसकी बैटरी है फाइव हंड्रेड एम एच की बैटरी है इसमें। और इसके बॉक्स पे जो इस पे एम आर पी दी हुई है वो है थर्टी सिक्स थाउजेंड की, बट आपको ये फ़्लिपकार्ट पे काफ़ी कम प्राइस में मिलेगा। ये इसके एक्चुअल प्राइस नहीं है, काफ़ी कम प्राइस में आपको ये फ़्लिपकार्ट पर अवेलेबल है। तो ये जो टैबलेट है वो मैंने आयरन ग्रे कलर का ऑर्डर किया है। और जो इसकी मेमोरी है इसमें फोर जी बी रैम है और plus one twenty eight G B है। और जो इसकी हम मेमोरी एक्सटेंड कर सकते हैं वो two fifty six G B तक एक्सटेंड कर सकते हैं। Nano SIM card plus S D card support है इसमें। और इसमें हमें फेस अनलॉक का ऑप्शन मिल जाता है, बट इसमें हम फिंगर अनलॉक का ऑप्शन हम लोगों को नहीं मिलता है। और इसमें हमें ब्लूटूथ फाइव का सपोर्ट मिल जाता है। और जो इसमें स्पीकर है वो डुअल स्पीकर है। बॉक्स को अभी ओपन किया है और ये ग्रे कलर का टैबलेट है। इसमें टैबलेट को हम बाद में ओपन करेंगे। तो आइए अभी अंदर देख लेते हैं हमें इसमें क्या मिलता है। तो ये जो हमें मिलता है सिम निकालने का टूल है। और इसमें जो हमें ये केबल मिलती है ये माइक्रो सी केबल है और ये अलग जगह पर यूज़ होगी।
और अब जो ये मैं आपके सामने ओपन करने जा रही हूँ, ये इस टैबलेट का बेस्ट पार्ट मुझे लगता है, क्योंकि बच्चों को स्टडी करने के लिए बहुत ही कंफर्टेबल है। ये स्टैंड प्लस चार्जिंग स्टेशन है। ये देखने में कुछ इस तरह का है। बैक साइड में यहाँ पर केबल लगेगी, तो पीछे केबल लगाने के बाद जो हमें चार्जर के साथ मिलेगा केबल सी टाइप केबल है, वो लगाने के बाद हम इसको चार्ज भी कर सकते हैं और इसे स्टैंड भी कर सकते हैं इसी स्टैंड पर। तो अब ये वाले पार्ट को क्लोज़ करके हम नेक्स्ट पार्ट को खोलते हैं, उसमें हमें क्या मिलता है। जो इसमें हमें यूएसबी मिलती है वो टाइप सी टू की मिलती है और इसके साथ हमको मिलता है ये अडॉप्टर। ये नॉर्मल अडॉप्टर है, फास्ट अडॉप्टर नहीं है। और इसकी जो पावर है फाइव और टू एम्पियर की पावर है इसमें। तो चलिए आइए अभी बॉक्स को साइड में रख देते हैं हम बंद करके, और अब हम टैबलेट के बारे में बात करते हैं। मैं आपको टैबलेट दिखाती हूँ ओपन करके वो कैसा है दिखने में। तो ये हमारा टैबलेट जो है वो ग्रे कलर का है, मेटल फिनिश में ये टैबलेट। तो इस टैबलेट की जो हाइट है वो two four four point two M M, width है one five three point three M M और जो इसका वेट है वो है फोर सिक्सटी ग्राम का। तो ये एक डुअल स्पीकर टैबलेट है और इसमें हमें Google assistant भी मिलता है, जो कि टैबलेट का मेन फीचर है। तो आइए अभी इस टैबलेट को ऑन कर लेते हैं। ऑन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस हमें देखने के लिए मिलेगा। तो मैं इसको ओपन करके आपको दिखाती हूँ। अभी मैंने इसको यहाँ पर ओपन कर लिया है और कुछ इस तरह का दिखता है। ये स्टैंड में मैं आपको लगा के दिखा रही हूँ। और इस टैबलेट का जो स्क्रीन साइज़ है वो twenty six point eighteen centimetre का है। इस टैबलेट में आपको ऑलरेडी किड्स मोड का ऑप्शन मिलता है, जो कि काफ़ी बेहतरीन फीचर है। और इसका टच भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। पर्सनली मुझे इसका टच काफ़ी पसंद आया, काफ़ी स्मूथ टच है इसका। और इसको स्टैंड में लगाना भी बहुत ही इजी है। इसमें मैग्नेटिक टच है, जैसे ही आप इसको स्टैंड पर रखेंगे ऑलरेडी अपने आप ये कनेक्ट कर लेगा स्टैंड से। और बैक में पीछे चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है, स्टैंड पे लगाकर आप उसको चार्ज भी कर सकते हैं। यहाँ पर आप अपना जो सी केबल है ये उसको यहाँ से चार्ज कर सकते हैं लगा के। और इसमें आपको आई प्रोटेक्शन का ऑप्शन भी मिलता है, जिससे कि आपकी आईज़ पर काफ़ी कम इफेक्ट पड़ेगा। इसको आप अगर ऑन करके रखेंगे तो बच्चों के लिए ये भी काफ़ी अच्छा फीचर लगा है मुझे। तो चलिए आइए अब बात करते हैं इसकी साउंड क्वालिटी की, वो भी मैं अभी आपको सुना देती हूँ। तो इसकी साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। जैसा कि आप जानते हैं ड्यू टू कोविड नाइन्टीन सारे बच्चों की क्लासेस ऑनलाइन चल रही है, तो इसमें बच्चों को हेडफोन लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसका साउंड क्वालिटी ऑलरेडी काफ़ी अच्छा है। और ये मैं अभी आपको दिखा रही हूँ, ये मेरा चैनल है अपडेट फ्रॉम प्रगति। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा और मेरे वीडियो ज़रूर देखिएगा और लाइक भी कीजिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये वाला वीडियो आपको मेरा कैसा लगा है। तो चलिए आइए अब इसका वीडियो क्वालिटी भी मैं आपको दिखा देती हूँ। ये मैं आपको यहाँ पर अपना एक वीडियो है वो प्ले करके दिखा रही हूँ।
आपकी सिटी में आसपास कहीं पर भी डीमार्ट है तो वहाँ पर एक बार ज़रूर विजिट कीजिएगा, क्योंकि आपको यहाँ पर प्रोडक्ट बहुत ही रीजनेबल प्राइस में मिलते हैं और ज़्यादातर यहाँ पर डिस्काउंट मिलता ही रहता है। तो hello everyone, welcome back to my channel. I hope you all are doing well. मैं हूँ प्रगति। तो चलिए आइए बहुत ज़्यादा बातें ना करते हुए सीधे चलते हैं डी मार्ट।
ये मेरे पुराने ब्लॉग वीडियोस की पिक्चर्स है। इससे पहले मैंने कई और ब्लॉग वीडियो बनाए हैं और मैंने विशाखापट्टनम के भी कई टूरिस्ट प्लेस के वीडियो बनाए हैं। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो उसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। ऊपर आई बटन में भी आप चेक कर सकते हैं और वीडियो के एंड में भी अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं।
यहाँ पर मैंने आपको अपना ही म्यूज़िक प्ले करके दिखाया है, क्योंकि कॉपीराइट की वजह से मैंने कोई भी अनदर म्यूज़िक या फिर कोई भी वीडियो प्ले नहीं किया है इस वीडियो में। टैबलेट के लिए मैंने कवर लिया है और क्योंकि मुझे इसका स्क्रीन गार्ड अभी तक नहीं मिला है तो इसको सेफ़ रखने के लिए मैंने इसका कवर लिया है। बच्चों के लिए अच्छा है, काफ़ी कवर में काफ़ी सेफ़ रहेगा टैबलेट, तो मैंने ये परचेज़ किया था। मैंने ये मार्केट से परचेज़ किया है, बट अगर आप इसको ऑनलाइन बाय करना चाहते हैं तो ऑनलाइन भी ये कवर अवेलेबल है। तो अगर आप लेना चाहते हैं तो इसका लिंक में मैं आपको प्रोवाइड करा दूँगी कवर का। और इस कवर के साथ इसको स्टैंड करना भी काफ़ी ईजी है, जैसा कि मैं आपको दिखा रही हूँ। इस तरीके से इसको यहाँ पर हम स्टैंड कर सकते हैं और दूसरे तरीके से भी इसको अलग-अलग तरीके से स्टैंड कर सकते हैं। बस सेफ्टी के लिए मैंने इस कवर को बाय किया था, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आपको इसका व्यू भी दिखा दूँ। तो और भी इसी तरीके अच्छे अच्छे और इंटरेस्टिंग वीडियोज़ मैं आपके लिए लाती रहूँगी। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। So thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.